नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे railway द्वारा चलाए जा रहे retiring room booking service क्या है। retiring room को हिंदी में विश्रामालय भी कहा जाता है। साथ ही इस वीडियो में जानेंगे कि retiring room kya hota hai और यह कितने प्रकार के होते हैं और इसे कैसे बुक किया जाता है तथा कौन इसे बुक कर सकता है और कितने समय के लिए वह बुक कर सकता है, कितना दिन पहले इसे बुक किया जा सकता है तथा कैंसिल करने पे कितने प्रतिशत अमाउंट कट जाता है। इन सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में बिल्कुल विस्तार से आसान भाषा में बताने वाला हूं। तो बिना देरी किए सबसे पहले यह जानते हैं कि retiring room होता क्या है। दोस्तों, कई लोग जानकारी के अभाव में railway द्वारा चलाई गई इस सुविधा का लाभ नहीं ले पाते हैं। दोस्तों, हमारे देश भारत में हर दिन लगभग कई लाख लोग railway से यात्रा करते हैं और उन्हें एक राज्य या शहर से किसी दूसरे राज्य या शहर जाना होता है, चाहे वह बिजनेस के सिलसिले में हो या फिर रोज़गार के सिलसिले में हो या किसी अन्य कारण से हो, जिसमें यात्रा करने से पहले या यात्रा करने के बाद यात्रियों को ठहरने या विश्राम करने के लिए भारतीय railway ने लगभग सभी प्रमुख स्टेशनों में retiring room बनाई है, जिसमें रेल यात्री ऑनलाइन माध्यम से काफ़ी कम शुल्क में railway station में retiring room कुछ घंटों या कुछ दिनों तक बुक करके वहां ठहर सकते हैं। उन्हें होटल में ठहरने की कोई ज़रूरत नहीं है, होटल के जैसे ही सुविधा यहाँ पे भी उसे मिल जाती है। दोस्तों, retiring room कई प्रकार के होते हैं, जैसे dormitory, AC dormitory, ladies dormitory, single bedroom, double bedroom, AC bedroom तथा एसी डिलक्स बेडरूम इत्यादि retiring room होते हैं, जिसमें सभी प्रकार के retiring room में उसकी सुविधा के अनुसार अलग-अलग चार्ज है, जिसमें सबसे कम चार्ज dormitory room का है, जिसमें एक बड़े से हॉल में कई अलग-अलग बेड लगे होते हैं और सभी यात्रियों के लिए अलग-अलग बेड की व्यवस्था होती है तथा इसमें कॉमन बाथरूम भी होता है। वहीं सबसे अधिक चार्ज एसी डिलक्स रूम की होती है, जिसमें यात्रियों को कई तरह की सुविधाएं मिलती है, जैसे free wifi, AC, TV, free water बोतल, फ्री चाय, अलमीरा, कुर्सी, टी टेबल, अटैच बाथरूम इत्यादि और भी कई सुविधाएं उपलब्ध होती है। हालांकि अलग-अलग स्टेशनों में अलग-अलग टाइप के retiring room होते हैं। यहाँ पे जितने टाइप के retiring room के बारे में बताया हूँ, ज़रूरी नहीं कि हर station में आपको सभी प्रकार के retiring room उपलब्ध हो।
दोस्तों, retiring room book करने के लिए यात्री के पास यात्रा के लिए रिजर्वेशन की कंफर्म या आरएसी टिकट का होना अनिवार्य है, तभी इस retiring room को वो बुक कर सकता है। वेटिंग टिकट वाले retiring room को बुक नहीं कर सकता है। retiring room आप बुक ऑनलाइन अपने मोबाइल से भी आईआरसीटीसी के वेबसाइट पे जाके अपना पीएनआर नंबर के ज़रिए बुक कर सकते हैं। और हाँ, एक पीएनआर नंबर से आप एक ही बार retiring room book कर सकते हैं। हालांकि उस पीएनआर में जितने भी यात्री हैं सभी की booking एक ही बार में करने की भी सुविधा उपलब्ध है। और यदि आप यह जानना चाहते हैं कि मोबाइल से retiring room कैसे बुक करें तो मेरी दूसरी वीडियो का लिंक आपको ऊपर आई बटन पर मिल जाएगा, वहां से भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि मोबाइल से retiring room book करने के क्या-क्या प्रोसेस है और यह कैसे करें। चलिए अब यह जान लेते हैं कि retiring room को आप कितने समय के लिए बुक कर सकते हैं। तो retiring room को आप कम से कम तीन घंटे से लेकर अधिक से अधिक 48 घंटे तक बुक कर सकते हैं। इसमें तीन घंटे, छः घंटे, बारह घंटे, चौबीस घंटे तथा 48 घंटे की booking की सुविधा उपलब्ध है। आइए अब यह जानते हैं कि retiring room आप कितने समय पहले से बुक कर सकते हैं। दोस्तों, यदि retiring room उपलब्ध हो तो जिस दिन आपने अपना कंफर्म टिकट बुक किया है उस दिन से लेके आपके यात्रा के दिन तक retiring room book कर सकते हैं। दोस्तों, अब बात करते हैं इसके कैंसिलेशन के बारे में। तो retiring room book करने के बाद आप उसे चाहे तो कैंसिल भी कर सकते हैं। चेक इन के 48 घंटे पहले कैंसिल करने पे आपको 10% अमाउंट कटेगा और चेक इन के 48 घंटे से भी कम समय में कैंसिल करने पे 50% तक की अमाउंट का चार्ज कट जाता है। और चेक इन के दिन यदि आप retiring room को कैंसिल करते हैं तो आपका 100% चार्ज कट जाएगा, आपको कुछ भी मिलने वाला नहीं है। तो दोस्तों, वीडियो पूरी देखने के बाद आप यह जान गए होंगे कि railway द्वारा चलाए जा रहे नई सर्विस retiring room booking क्या है। अगर इससे रिलेटेड और भी कोई सवाल आपके मन में है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसके जवाब देने की पूरी कोशिश करूंगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करना नहीं भूलिएगा। और यदि आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी तुरंत आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को दबा दें। वीडियो को पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जल्द ही मिलते हैं फिर से एक नई टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो में। आपका दिन मंगलमय हो।